आप देख रहे हैं हेडलाइंस Bihar और मैं हूं आपके साथ प्रिया शर्मा। Bihar विधानसभा चुनाव के दूसरे चरण का मतदान जारी है और पहले चरण की मतदान की प्रक्रिया खत्म हो चुकी है। ऐसे में दूसरे चरण का मतदान जारी है और आज कुछ देर पहले नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को एक लेटर लिखा था और उस लेटर में उन्होंने Bihar के तमाम मुद्दों पर सवाल किया है। सबसे पहले हम आपको Tejashwi Yadav का लेटर दिखाते हैं। माननीय प्रधानमंत्री जी, समस्त बिहारवासी एवं राष्ट्रीय जनता दल परिवार आपके पुनः Bihar आगमन पर हार्दिक अभिनंदन करता है। बिहारवासियों को अपने प्रधानमंत्री से ढेर सारी उम्मीदें एवं आकांक्षाएं हैं। आशा करते हैं आप बिहारवासियों से किए गए वादों को भूले नहीं होंगे एवं उन्हें पूरा करेंगे। 2015 के बाद से बिहारवासी लगातार इस इंतजार में हैं कि कब Bihar को विशेष राज्य का दर्जा मिलेगा। बिहारवासियों को उम्मीद थी Bihar को सवा लाख करोड़ का पैकेज मिलेगा, परंतु विशेष राज्य तो दूर विशेष पैकेज तक का अता पता नहीं। इसी संदर्भ में Bihar की जनता अपने प्रिय प्रधानमंत्री से पूछना चाहती है कि Bihar को विशेष राज्य का दर्जा क्यों नहीं मिला? आखिर कब तक नियमों का बहाना बनाकर Bihar को विशेष राज्य के दर्जे से महरूम किया जाता रहेगा? जिस Bihar में 40 में से उनचालीस सांसद दिए, क्या उस Bihar के लिए नियमों में संशोधन नहीं किया जा सकता? आखिर हमारे बिहारवासियों के लिए इतने सशक्त नियम कब से हो गए? जब दूसरी अनेक चीज़ों के लिए संविधान तक में संशोधन किया गया तो Bihar को विशेष राज्य के दर्जे के लिए नियमों में संशोधन क्यों नहीं किए जा सकते? माननीय प्रधानमंत्री जी, Bihar की जनता यह भी जानना चाहती है कि पटना विश्वविद्यालय को केंद्रीय विश्वविद्यालय का दर्जा क्यों नहीं दिया गया? क्या इसके लिए भी नियम आड़े आ रहा था? बिहारवासियों को आपसे उम्मीद इसलिए भी थी क्योंकि आप उसी नीति आयोग के अध्यक्ष हैं जिसके सारे सूचकांकों में Bihar फिसड्डी साबित हुआ है। तो क्या यह भारत सरकार की जिम्मेदारी नहीं है कि Bihar को इस पिछड़ेपन से बाहर निकालने के लिए कुछ विशेष सहायता दी जाए? आखिर कब तक Bihar के साथ सौतेला व्यवहार किया जाता रहेगा? आखिर कब तक बिहारवासी पढ़ाई, दवाई, कमाई के लिए पलायन करने को मजबूर होते रहेंगे? कोरोना संकट के दौरान जिस तरह से हमारे प्रवासी भाई बहनों, माताओं, बुजुर्गों एवं बच्चों को संकट का सामना करना पड़ा एवं जिस तरह की दिल दहला देने वाली मार्मिक तस्वीरें सामने आई, उन्होंने न सिर्फ हमारी क्रूरता व संवेदनहीनता को दिखाया, बल्कि हमारे सम समाज होने के दावों पर भी प्रश्न चिन्ह खड़ा किया।
आखिर क्यों तमाम व्यवस्थाओं होने के बावजूद हमारे श्रमिक भाइयों को हजारों मील पैदल चलने को मजबूर होना पड़ा? वह लोग जो कभी घर नहीं पहुंच पाए, उनकी मौत का जिम्मेदार कौन है? जब विदेश में रह रहे भारतीयों के लिए भारत सरकार विशेष विमान सेवा चालू कर सकती है, लेकिन सरकार ने कोटा में फंसे छात्र छात्राओं सहित श्रमवीर भाई बहनों की सुरक्षित वापसी के लिए सही समय पर बस व ट्रेन क्यों नहीं चलाई गई? क्यों हमारे पैदल चल रहे श्रमवीरों पर बेरहमी से डंडे चलवाए गए? इतना ही नहीं, जिस तरह से प्रवासी मजदूरों से क्रूरतापूर्ण तरीके से किराया वसूला गया, वह न सिर्फ शर्मनाक बल्कि निंदनीय भी था। आप ही बताइए कि जब पूंजीपतियों के अरबों खरबों के श्रम माफ़ किए जा सकते हैं तो हमारे मजदूर भाइयों के लिए भारत सरकार के पास किराए तक का पैसा क्यों नहीं था? आप ही बताइए, क्या यह जायज़ था? क्या आपको नहीं लगता कि हम बहुत ही ज़्यादा संवेदनहीन एवं क्रूर होते जा रहे हैं? आपकी मंत्री साहिबा यह कहती है कि Bihar को कोरोना वायरस टीका मुक्त तभी मिलेगा जब लोग एनडीए को वोट करेंगे। आखिर हम ऐसे स्तर पर पहुंच गए जहां इंसान का जीवन इस बात पर निर्भर करने लगा है कि किस पार्टी को वोट करता है। प्रिय प्रधानमंत्री जी, Bihar का हर एक बेरोजगार युवा अपने प्रधानमंत्री से यह पूछता है कि क्यों Bihar में बेरोजगारी दर छियालीस दशमलव छः फीसदी है? क्यों निजीकरण के आड़ में लगातार सरकारी नौकरियों में कटौती की जा रही है? क्यों रेलवे के फॉर्म भरे जाने के बाद भी नियुक्ति प्रक्रिया में कुछ भी तेजी दिखाई नहीं दे रही है? आखिर कब तक Bihar के युवाओं के भविष्य के साथ खिलवाड़ होता रहेगा? Bihar की जनता यह आशा करती है कि आप इस जायज़ सवालों पर सकारात्मक रूप से जवाब देंगे। सादर सेवा में माननीय प्रधानमंत्री जी, भारत सरकार, नई दिल्ली। Bihar में दूसरे चरण का मतदान है और चुनाव के कुछ देर पहले Tejashwi Yadav का लेटर क्या कुछ रंग लाएगा, यह देखना बेहद खास होगा। ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट के लिए बने रहिए हेडलाइंस Bihar के साथ। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। धन्यवाद।